मस्कार दोस्तों, 8 मार्च 2014, रात को 12 बज कर 42 मिनट ने, मलेशियन एरलाइन्स की फ्लाइट MS-370 को खुलामपूर से टेक अप करती है, इस फ्लाइट को बिजिंग जाना है, इस फ्लाइट के अंदर 227 पेसेंजर बैठे हैं, 10 फ्लाइट एटेंडनेंस हैं, और 2 पाइलट है जो की प्लेइन को उडाने लग रहे हैं, एक तरफ है कैप्टन जहरी एहमेद साह, फिर्पन साल के जो की बहुत ही एक्स्प्रियेंस है, मलेशियन एरलाइन्स के ओन अप तो मुष्ट सीनियर और, दुसरी तरफ है फर्ष्ट ओफिसर फारी कमीद, 27 साल के हैं, इनके लिए एक ट्रेनिंग फ्लाइट है, इस फ्लाइट को कम्पलीट करते हैं, फुली सर्टिफाइड हो जाएंगे एक पाइलट पनने के लिए, फ्लाइट बीस मिनट तक उडान भरती है सही दिशा में, रात को एक बज़ की आठ मिनट पर मलेशियन पोस्ट लाइन को करस करके इस सा पाइड का कोई अता पता नहीं चलता, ये ऐ फ्लाइट अचानक से गाइब हो जाती है और बन जाती है दुनिया के सबसे बड़ी एलेसियर अच्छी निस्तरी Breaking news tonight, a Malaysia Airlines flight, Malaysia Airlines flight MH370, flight MH370, disappeared en route to Beijing We are ready, request involvement 340 to Beijing Flight MH370, ender In the airways के पहुचने के 20 सेंड बादी प्लीन अचानक डार से गाइब हो जाता है उस समय टाइम उराता रात को एक बज कर एक इस मिन प्लान पूर्य अचानक से रेडार से गाइब होई है, लेकिन दूसरी तरफ से कोई जबाब नहीं था, बार बार कोशिश करने के 18 मिनट बाद आपका जो प्लेन है, MS-370 अचानक से रेडार से गाइब हो चुगा है, इस टाइम पे प्लेन को बीजिंग में लेंड कर देना चाहिए तरिके महां पे कोई लेंडिंग नहीं होती, इसके तुन बाद एक स्वर्च और प्रेशन को लेया जाता है, इस प्लेन को भुणने की इसके बाद से South China Sea बढ़ता है, तो अफिसली से बात है, इसी के बीज में प्लेन होना जाहिए तो इसी के बीज में सर्च अप्रेशन बुलाया रहता है, South China Sea के उपर प्लेन को भुणने की कोशिस की जाती है, लिए प्लेन का कोई नामों निसान नहीं मिलता, अगली को बज़ कर 22 में कोई, इसकी लोकिशन साॉथ चैना सी के उपर नहीं, बलकि इसकी लोकिशनस अप्लायड का कोई आइलेन के उपर बताई जाती है किन निसान नहीं मिलेसियन एरलाइस की फलाइ्ट आचानक से गाइब हो जाती है और बन जाती है, दुनिया के सबसे बड़ और इस मेलेटरी रेडार के अनुसार ये प्लेन अंडमान निकोबार के डिरेक्शन में जा रहा था बीजिंग से बिल्कुल उल्टी तरफ ये खबर सुनकर हर कोई हैरान हो जाता है कि आखिर प्लेन गया तो गया क्या बहुत लोग कहते हैं हिमालाई के तरफ का जिस्टान में जाकर क्रेस हो गया होगा इस दिनों बाद एक नया सबुत हाथ लगता है सेटलाइट डेटा से पता चलता है ये जो प्लेन था एक सेटलाइट से कम्मुनिकेट करने की कोशिस कर रहा था कोई आम बात होती है क्योंकि जो बड़े बड़े प्लेन होते हैं जैसे बॉइंग ट्रिफल सेवन हो गया ये जो प्लेन होते हैं इससे टलाइट से कम्मुनिकेट करने की कोशिस करते हैं तो इसमें कोई हैरान कर देने वाली बात नहीं है अपने कम्मुनिकेशन को आसान बनाने के लिए बिल्कुल वैसा ही हो गया जैसे आपका स्मार्टफोन है आप बिना वाइफाई ओन किये आपके होट एसपोट को कोई कनेक्ट कर दे रहा है और उसी यूज कर दे रहा है ये बिल्कुल वैसा ही हो गया जैसे बड़े बड़ कर रहा था लोग इन करने के कोरवा था जो सिटलाइट से 7 बार कईव कॉम्मिनिकेट करने की कोसिस दो मिनेटे से ने कमवनिकेट करने का लोकेशन पता नहीं चल पाया लेकिन बहुत सारे रिसर्च ओप्रेशन चले इस चीज पे कई सालों तक कई महीनों तक लेकिन आज तक इस प्लेन का कोई पता नहीं चला लेकिन कुछ दिन बाद एक नए सामने आती है अच्छी खबर ये थी 2015 में प्लेन का एक टूटा बहुत दिनों तक इस पे रिसर्च किया जाता है लेकिन इस वीडियो में इतना है क्योंकि मैं आगे नहीं बताओंगा अगर आपको आगे भी वीडियो इसी चाहिए जनकारी आगे क्या हुआ था प्लेन मिला या फिर नहीं मिला तो नीचे कोमेंट सेक्शन में पार्ट सब्सक्राइब करो लाइक करो कोई भी दिक्कत है नीचे कोमेंट सेक्शन बता सकते हो उसका सोलूशन हमारे टीम की तरफ से जल्दी परवाइड कर दिया जाएगा और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाओ फेस्बूक इंस्टाइगा में फिट्यो को फ्लो कर लो और इ झाल